नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, yoga Jyotish hub YouTube channel में आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। यूजीसी yoga net तृतीय प्रश्न पत्र की क्लासेस चल रही है, जिसमें योगचूड़ामणि उपनिषद् के बारे में आज हम विस्तार से पढ़ने वाले हैं। जिन्होंने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वह सब्सक्राइब कर लें, और इसमें हम जो पढ़ेंगे उसका पाठ्यक्रम आपको अभी बता देता हूँ। योगचूड़ामणि उपनिषद् जो NTA yoga net की परीक्षा में सिलेबस है वह इस तरह से है। योग के छह अंगों का वर्णन पूछा गया है कि योग के छह अंग कौन-कौन से हैं, उसको हम पढ़ेंगे। प्रत्येक अंगों के फल क्या हैं और उनके क्रम क्या है, वो हम पूरा जानने वाले हैं। विषय देखें तो छोटा सा है, पर जब हम पढ़ेंगे तो थोड़ा लंबा हो सकता है वीडियो, पर पूरा देखिए। योगचूड़ामणि उपनिषद् सामवेदीय शाखा से संबंधित है। पहला प्रश्न यहाँ बनता है, सामवेदीय शाखा का ध्यान रखिएगा। फिर दूसरा आता है, इसमें 121 श्लोक हैं। कितने श्लोक हैं? 121 श्लोक हैं। ये उपनिषद जो है कैवल्य सिद्धि कराने वाली है, ये ध्यान रखना है, कैवल्य सिद्धि कराने वाला है। योग के छह अंगों का वर्णन जो बताया गया है वह पहला बिंदु है ये। उसमें से आसन है, प्राणायाम है, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, यानी यम नियम को छोड़कर अष्टांग योग के जो हम कहते हैं ना अंतिम जो छह अंग हैं वो आगे वाले, जिसे हम षडांग योग कहा जाता है। तो ये छह अंगों का वर्णन कोई पूछे किस उपनिषद में है, तो योगचूड़ामणि उपनिषद् के अंदर इनका वर्णन किया गया है षडांग का। ये भी प्रश्न बनता है। आगे है, इन छह अंगों से युक्त को योग कहा गया है। कोई पूछे योग किसे कहा गया है, तो इन अंगों से युक्त को योग कहा गया है। अब बात करते हैं, एक एक अंग का विवेचन करेंगे, समझेंगे। पहला है आसन। आसन के अंदर देखें, यहाँ आसन के दो प्रकार बताए गए हैं, एक है सिद्धासन और पद्मासन। ये दो आसनों की चर्चा इसमें मिलती है। और फिर इनके लाभ जो हैं, विधि में आपको नहीं बताना, विधियां वही हैं जो पुरानी जो रहती हैं, उसी तरह से इनमें बैठना है। केवल लाभ के ऊपर ध्यान दीजिए, लाभ पूछे जाते हैं। आसनों के अभ्यास से शारीरिक रोग समाप्त हो जाता है, यानी शरीर से संबंधित जो रोग होते हैं वो समाप्त किन से होते हैं? आसन के अभ्यास से होते हैं। जो साधक देह के अंदर यानी शरीर के अंदर छह चक्रों को, सोलह आधारों को ध्यान दीजिए, छह चक्कर बताए गए हैं, षट चक्रों की चर्चा, सप्त चक्कर, अष्ट चक्कर, नव चक्कर की बात नहीं है, छह चक्रों की बात कही गई है। सोलह आधारों की, जो मर्म स्थल वहां बताएंगे वो कौन से हैं, सोलह आधारों की बात कही गई है। और तीन लक्ष्यों को और पांच आकाशों को नहीं पहचान पाता उसे सिद्धि भला कैसे मिल सकती है, ये एक प्रश्न चिन्ह डाल दिया इसमें, यानी इन सब को जानना आवश्यक हो गया। जिन्होंने छह चक्रों को भी जानना है, सोलह आधारों को भी जानना है, तीन लक्ष्य, पांच आकाशों को, सबको जानेगा उसे ही सिद्धि मिलने वाली है। ये आसनों के दो है आसन, सिद्धासन, पद्मासन, और लाभ आपको बता दिया गया है। अब देखिए षट चक्रों एवं दलों की संख्या, ये प्रश्न इनमें से आता है, बहुत बार आया गया है कि षट चक्कर कौन-कौन से हैं और उनमें दल कौन-कौन से हैं, कितनी संख्या के। पहला चक्कर देखते हैं षट चक्रों में, मूलाधार चक्र। मूलाधार चक्कर जो है इसमें चार दल हैं और स्थान इसका बात करें, गुदा स्थान जो है ये इसका स्थल माना गया है, यहाँ पर ये रहता है। फिर बात आती है स्वाधिष्ठान। स्वाधिष्ठान में दूसरा चक्र है, दल इसमें छः हैं और पेड़ू स्थान, पेड़ू मीन्स होता है कि आपकी नाभि का निचला जो भाग है और मूत्र इंद्री का ऊपर का जो भाग है, ये स्थान जो है आपका पेडू कहलाता है और स्वाधिष्ठान का स्थान भी यही है। तीसरा नंबर का है मणिपुर चक्र जो है, इसमें दस दल हैं। ध्यान दीजिए, पहले में चार फिर छः, चार और छः को जोड़ दो कितने बनते हैं, दस। इसका मतलब तीसरे में दस दल याद रखिए। स्थान नाभि स्थल है, नाभि मंडल जो है वह पूरा इसमें आता है। चौथा है अनाहत चक्र। अनाहत चक्र में बारह दल हैं। जो आपका हृदय स्थान जो है अनाहत चक्र का बारह इसमें दल हैं। स्थान इसमें इसका हृदय स्थल है, हृदय स्थल स्थान हुआ। पांचवा है विशुद्धि चक्र, विशुद्ध चक्र भी कहते हैं। विशुद्ध जो चक्र है इसमें सोलह है, सोलह इसमें दल हैं। स्थान कंठ स्थल, जहां आप जालंधर बंद लगाते हैं वही स्थान जो है क्रेविकुलर जो आपका हंसली जिसे हम कहते हैं, वहां ये स्थान इसका है। छठा है आज्ञा चक्र, अंतिम आज्ञा चक्र जो है इसमें दल दो है, जिसे हम दो नेत्र भी देखें, दो आंखें, दो दल हैं। स्थान भ्रूम स्थल है, बीच में अपनी दोनों भौहों के बीच में स्थान माना गया है। इस तरह से ये छह चक्र, फिर जब छह चक्र पूर्ण होते हैं तो ब्रह्मरंध्र के महापथ में आया हुआ पद्म चक्र, हजार दल वाला, जिसे हम सहस्रार चक्र जो कहते हैं ना, हजारों दल, सहस्र का अर्थ होता है हजार, सहस्रार चक्र, हजार दल वाला चक्र वहां पर फिर उजागर होता है। उसके लिए ये सारे के सारे चक्रों का क्रम पार करना पड़ता है पहले। तो अब आगे की बात करते हैं। फिर नाड़ियों की उत्पत्ति। नाड़ियों की उत्पत्ति का क्रम जो कहा गया है वह है स्वाधिष्ठान चक्र जो है, जिसे हम मेडर के नाम से भी जानते हैं। कोई मेडर पूछे, मेडर का मतलब होता है स्वाधिष्ठान चक्र। मेडर से ऊपर यानी मेडर मीन्स आपका मूत्रेंद्रिय को कहा मेडर, मूत्रेंद्रिय से ऊपर स्वाधिष्ठान चक्र जो है, और मणिपुर चक्र यानी नाभि से नीचे एक कंद है, कंद यानी नाड़ी का समूह, कंदमूल जिसे आप कहते हैं कई बार, कंदमूल जो होते हैं जड़ों के जो अंदर गुच्छा जो होता है उसी के समान वहां पर एक नाभि का पूरा एक चक्र जाल बिछा हुआ है। वहां का एक स्थान निश्चित कर दिया, नाड़ियों का उत्पत्ति स्थल बताया कि यहाँ नाड़ियां उत्पन्न होती हैं, ओरिजिन है उनका। तो इस तरह का एरिया वहां पर चिन्हित किया गया इसमें। और फिर उसमें पक्षी के अंडे के आकार वाली कुंडलिनी का स्थान है। पक्षी का अंडा, आप किसी भी पक्षी का अंडा देखेंगे उसी आकार की भांति वहां पर कुंडलिनी का आकार बना हुआ कुंडलिनी का स्थान है। वहां से बहत्तर हजार नाड़ियों की उत्पत्ति होती है। इसमें आपको विवाद नहीं करना कि ये बहत्तर हजार कौन गिन के आया, ये हमें सिर्फ टेक्स्ट के अंदर जो दिया गया है, उपनिषदों में संख्या ऋषियों ने दर्शाई गई है, उनको हमें याद करना है। जब हम बाकी सब कुछ याद कर सकते हैं तो इनको भी आपको याद करना होगा। बहत्तर हजार नाड़ियों की उत्पत्ति यहाँ से मानी गई है। संख्याएं अलग-अलग हठ योग ग्रंथों में दी गई है, पर बहत्तर हजार नाड़ियों का वर्णन इसमें मिलता है। इनमें से दस नाड़ियां प्रमुख है। बहत्तर हजार में से भी कितनी नाड़ियां प्रमुख है? दस नाड़ियां प्रमुख है। वह दस कौन-कौन सी हैं उनका हम क्रम जानेंगे अभी। दस नाड़ियों में सबसे पहले ईड़ा, ईड़ा नाड़ी स्थान है बाईं नाक, जो लेफ्ट नोस्ट्रिल हम सब जानते हैं। फिर है पिंगला, स्थान इसका दाईं नाक है। फिर है सुषुम्ना, सुषुम्ना का जो स्थान है दोनों नासिका के बीच में। फिर आता है चार गांधारी, गांधारी का स्थान बाईं आंख, धृतराष्ट्र की पत्नी है ना गांधारी, नाम ध्यान रखना है। गांधारी का जो स्थान है वो बाईं आंख दूसरी तरफ हुआ। फिर पांच नंबर पर हस्ती जीवा, हस्ती जीवा स्थान दाईं आंख। गांधारी और हस्ती जीवा ये दो हैं, इनको याद रखिए, दायां और बायां। और कहीं कहीं पर इनका वर्णन विपरीत भी दिया गया है, पर वो कौन से हैं आप जब इनको नोट करते जाइए दसों नाड़ियों को, कुछ ऐसे उपनिषद आएंगे जहां इसमें विपरीत भी दिया गया है, आपको बताएंगे।
पूषा, पूषा का जो स्थान है दाहिना कान है। पूषा दाहिने कान में निवास करता है, वहाँ पर इसका स्थान माना गया है नाड़ी का। और यशस्विनी जो है बायां कान है। ये सारे के सारे जितने भी है इन ये हमारे मर्म स्थल टाइप में होते हैं, तो इनमें नाड़ियाँ विशेष रूप से कार्य करती भी हैं, जिन्हें हम कर्ण भेद संस्कार हैं और नाड़ी का, नाक का है, इन सब पर हम कुछ ना कुछ विशेष ऐसे चिन्हित रहते हैं स्थान ये। और अगला है अलम्बुषा, मुख। मुख जो है इसमें नाड़ी का एक निवास रहता है अलम्बुषा। नौवीं है कुहू स्थान। कुहू जो नाड़ी है वह लिंग प्रदेश पर विराजती है। और दसवीं है शंखिनी, इसका स्थान है मूल स्थान यानी गुदा। गुदा मार्ग में शंखिनी रहती है, शंख के आकार की जो होता है, शंख जो बजाते हैं, शंख की भांति ये एक उसी तरह घुमावदार यहाँ पर नाड़ी विराजती है, जो शंख प्रक्षालन की क्रिया में वैसे ही। तो अगला है कि प्राण मार्ग एवं देवता, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इनमें से भी प्रश्न आते हैं। प्राण यानी नाड़ियाँ जो हैं इनके सबके अपने अपने देवता हैं, सबके नहीं कुछ विशेष आपको बताते हैं। जैसे ईड़ा जो नाड़ी बताई, जो बाईं नाक में रहती है ईड़ा नाड़ी जो है, उसका देवता है सोम। सोम यानी चंद्रमा। चंद्रमा जो है उनके ईड़ा नाड़ी के देवता माने गए हैं। पिंगला नाड़ी जो है उसके देवता सूर्य, सूर्य पिंगला गरम जो हम कहते हैं नोस्टिल जो है, और ये इनके देवता हैं। फिर है सुषुम्ना। सुषुम्ना के जो देवता हैं वह अग्नि है और ये प्राणों के वाहक भी माने गए हैं। इन्हें प्राणों के वाहक कौन है? तो सुषुम्ना के अग्नि है, सूर्य पिंगला के हैं और सोम चंद्रमा ईड़ा के हैं। ये भी आप याद रखिए। वाहक पूछे तब भी उत्तर आपका आना चाहिए। नाड़ी से देवताओं के नाम पूछे या देवताओं से नाड़ी का प्रतिनिधित्व कौन करता है, कहीं से भी घुमाव करके प्रश्न आए पर आप उसको ध्यान रखिए। फिर एक पॉइंट आता है पंच जो प्राण है, पांच प्रमुख जो प्राण है, महाप्राण जिसे हम कहते हैं, उनके स्थान कहाँ कहाँ हैं। जैसे पहला प्राण है प्राण, पहला प्राण का नाम ही प्राण है, जिसका स्थान हृदय माना गया। हृदय में निवास करता है और नासिका से हृदय पर्यंत इसका मार्ग रहता है हृदय में। फिर दूसरा है अपान, प्राण अपान। अपान का स्थान गुदा मार्ग यानी नाभि से नीचे का जो है गुदा मार्ग में और पाँव तक नीचे फैला रहता है, ये गुदा माना यहाँ पर केवल ध्यान रखना इस Yog chudamani उपनिषद में।
फिर आता है समान। समान स्थान जो है नाभि के बीच में ये विराजता है। उदान आपके कंठ में रहता है और व्यान का जो स्थान है वह आपके संपूर्ण शरीर में ब्लड सर्कुलेशन जो रहता है, तंत्रिका कोशिकाओं को जितना भी ये धकेलने का एक पूरा शरीर में जो गर्माहट देता है, ये इसी का कार्य है। पूरा प्रवहन का संचलन उसमें ये एक एनर्जी, इसको नाड़ी कहा जाता है, ये एनर्जी एक पूरा एनर्जी देने वाला नाड़ी रहता है। अब आगे की बात करते हैं, पंच उपप्राण भी हैं, दस प्राण होते हैं प्रमुख, उनमें से पांच उपप्राण भी हैं, ये भी आप याद रखिए और उनके स्थान भी। पहला है नाग। नाग डकार लेना, जैसे नाग जो होता है, सर्प जो है वह फुंकार मारता है, डकारता है, फुंकार मारना, डकारना। तो ये फिर कुर्म, दूसरा प्राण है कुर्म, जिसका स्थान कौन सा है, यहाँ स्थान लिख दिया एक्चुअल में, ये थोड़ा स्थान है, बाई मिस्टेक लिखा गया है, इसको आप समझिए, स्थान समझिए। आंखों की पलक, कुर्म का होता है आंख पलकने के लिए कुर्म नाम का एक नाड़ी है, एक प्राण है, ये उसका, उसकी सहायता से ये कार्य करता है पलकने का। क्रिकर, क्रिकर का जो स्थान है छींकने में ये सहायक होता है, क्रिकर नाम का जो प्राण है। देवदत्त नाम से जो उपप्राण है वह जम्भाई लेने, जो अवाशी लेते हैं उसमें ये कार्य करता है। अंतिम है धनंजय प्राण जो है ये संपूर्ण शरीर में इस तरह से व्याप्त है कि वह मरण के बाद भी शरीर में नहीं छोड़ता। हमारा शरीर से प्राण निकालने का कोई पूछे प्राण कौन सा है, वह तो उदान नाम से एक प्राण है जो शरीर से प्राण को बाहर निकालता है, याद रखना। फिर दूसरा आता है धनंजय प्राण। धनंजय शरीर से प्राण तो निकल चुके हैं, आपका पंच महाभूत प्रेत बन चुका है, अब अंत्येष्टि संस्कार होना बाकी है। फिर आपका जब कपाल क्रिया होती है शरीर पर, आप देखते हैं वहां पर एक सर पर एक खोपड़ी पर एक डंडा मार करके खोपड़ी को फोड़ा जाता है, तो उस समय वह धनंजय नाम का जो प्राण होता है वह उस शरीर से बाहर निकलता है, यानी अंतिम में निकलता है। कुल मिलाकर के यूं कहें शरीर का प्राण दुनिया उसको घोषित कर देती है मृत हो गया, तब भी वह प्राण उसमें रहता है, अंतिम में निकलता है। जिन जीव जो है यानी जीवात्मा है, अब वो जीव रहा, जीवात्मा आत्मा वहां से निकल चुकी है, जीव जो है जीवात्मा इन्हीं नाड़ियों में घूमता रहता है, फिर वह दोबारा से शरीर धारण करता है। कैसे घूमता है, अब यहाँ पर बात देखिए, <clears throat> वो अंतिम इनमें घूमता रहता है, इन नाड़ियों के माध्यम से वह घूमता रहता है। योग का सही ज्ञान किसको होता है? ये श्लोक जो तीस नंबर के श्लोक में ये वर्णन मिलता है कि योग का जो सही ज्ञान है वह प्राण वायु अपान वायु को खींचता है। प्राण वायु जो हमारी वह अपान वायु को खींचता है और अपान वायु प्राण वायु को खींचता रहता है। ये एक प्रोसेसिंग चलता रहता है। आप देखते हैं नाक से सांस लेना, आपने श्वास लिया फिर श्वास छोड़ दिया, ये रस्सा कस्सी जो है ना ये अपने आप चलती रहती है। आपके बिना कहे ये स्वायत्त तंत्रिका जो शासी तंत्रिका है ये चलता है। ये प्राण अपान की ओर इस क्रिया के द्वारा जीव भी ऊपर नीचे आया जाया करता है। क्यों? जैसे आपका प्राण अंदर आया तो जीवन आता है, प्राण बाहर गया जीवन निकल गया, यानी मृत्यु आ गया। श्वास यदि अंदर नहीं आएगा तो मृत्यु निश्चित है, श्वास अंदर आएगा तो वापस से जीवन धारण करेंगे, फिर आपका जीवन आता है। इसलिए जीवन मृत्यु का ये चक्र प्रत्येक श्वास प्राण, इसलिए प्राण को जीवन कहा, अपान को मृत्यु का प्रतीक माना गया है। ये प्राण अपान का क्रिया चलता रहता है। प्राण ऊपर नीचे आने जाने की क्रिया को जो जानता है वही योग को सही रूप से जानता है। ये बात इसमें कही गई है। याद रखना आपने, ये प्रोसेसिंग यानी जीवन जो क्षण भंगुर है ये इसी के आधार पर कहा गया। जीवन श्वास लेने का नाम जीवन है, श्वास निकला तो मृत्यु है, ये क्षण भंगुर है। तो जो इस रहस्य को जान जाता है वह योग को सही रूप से जानता है। अगले प्रश्न आता है अजपा गायत्री, जिसे हम हंस जप भी कहते हैं, ये भी इसी उपनिषद के अंदर इसका वर्णन मिलता है। और इस श्लोक संख्या आप देखेंगे तो वो है इकतीस चौंतीस श्लोक के अंदर। आप देखिए योगचूड़ामणि उपनिषद में, उसमें आता है हमारी सांस जो है हकार से निकलती है, है मतलब ह, है लेंगे तो है से हमारा श्वास बाहर निकलती है और सहकार से भीतर आती है। इस तरह से ये जीव हमेशा हंस हंस इस तरह से हंस मंत्र का जाप करता हुआ दिन रात में इक्कीस हजार छः सौ बार जाप करता है। ये बात हम कई बार स्टेजेस पर बोलते हैं, हर आदमी कि अजपा गायत्री जप करता है, इक्कीस हजार छः सौ बार दिन में श्वास प्रश्वास करता है। पर ये कहाँ करता है, किस ग्रंथ में लिखा है, तो आज से याद रखिए ये योगचूड़ामणि उपनिषद में कहा गया है। इकतीस से चौंतीस नंबर श्लोक में जाकर कोई कहे देख लीजिए। तो ये बहुत अच्छी बात है। तो इसमें लाभ क्या है, जब अजपा गायत्री जप करते हैं तो लाभ ये है, ये अजपा गायत्री योगियों के लिए मुक्तिदायक मानी गई। समस्त पापों का नाश होता है इससे, इसके समान कोई विद्या, कोई जप, कोई ज्ञान अभी तक न हुआ है और न भविष्य में होगा। तो ये बहुत बड़ी बात इसमें कही गई है कि जो जो व्यक्ति खाली कुछ पलों के लिए, कुछ मिनटों के लिए, 10-15 मिनट के लिए ध्यान साधना करता है, गायत्री का जप करता है, माला करता है, तो उस माला से इस काम नहीं चलेगा। ये कहते चौबीसों घंटों जो ये अजपा बिना जप किए अपने आप स्वतंत्र चलता रहता है, इसमें यदि व्यक्ति उसमें ध्यान रखे गायत्री का मन से श्वास प्रश्वास के अंदर, तो वह पूर्णतया समस्त इन सब का कार्य सिद्धि में सहायक होता है। अगला मुद्रा एवं बंध के विषय में बताया गया है। मुद्रा के बारे में भी और बंधों के बारे में 45 नंबर श्लोक आप देखेंगे तो वहाँ पर दो mudraen बताई हैं और तीन बंध बताए गए हैं। महामुद्रा जो है, ये पहले दो mudraen हैं, महाबंध सॉरी महामुद्रा और नभोमुद्रा। तीन बंध है, उड्डियान बंध, जालंधर बंध और मूल बंध को जानता है वह मोक्ष को प्राप्त करता है, ये बात कही है। अब कोई पूछे आपसे मोक्ष को कौन प्राप्त करता है या कौन मोक्ष को जानता है, किस माध्यम से, तो मुद्रा और बंध, ये योगचूड़ामणि उपनिषद में कहा दो mudraen बताई गई हैं और तीन बंधों की चर्चा इसमें की गई है। अब बात करिए पहले मूल बंध की। मूल बंध हम सबको आता है, फिर भी इसकी विधि जो बताई गई है एक बार शीघ्रता से हम पढ़ेंगे। इसमें कहा एड़ी से योनि, यानी योनि कहा सीवनी स्थल, जहां आपका मूत्रेंद्री और आपका नीचे गुदा मार्ग, इन बीच का जो स्थान है उसमें दबाकर दृढ़ता से उसे संकुचित करके अपान वायु को ऊपर और अपान वायु को ऊपर खींचने, यहाँ कहा सं, उसे संकुचित करके अपान वायु को ऊपर और प्राण वायु फिर लिख दिया, ये दोबारा आया फिर, और अपान वायु को ऊपर खींचने की जो क्रिया होती है उसे मूलबंध कहा गया है। ये ध्यान रखना, ये उसको क्या कहा, मूलबंध जब लगाते हैं तो इसको हम संकुचित करके अपान वायु को नियंत्रित में लाते हैं, तो इसे ही मूलबंध कहा। और लाभ क्या है इसका, लाभ के लिए कहा प्राण और अपान की एकता होती है। प्राण की और अपान इन दोनों की एकता होती है। मल मूत्र में कमी होना और वृद्ध भी युवा हो जाता है। वृद्ध युवा कैसे हो जाता है, तो इसके लिए यही है, अपान वायु जो है वह जितनी अधोगामी रहती है तो क्या है, व्यक्ति क्षयत्व को प्राप्त होता है, कमजोर होगा, पतन होता है, उसमें वृद्धत्व आने लगता है, बुढ़ापा आता है। और जब वह अपनी शक्ति को क्षीण होने से रोक लेता है मूल बंध के माध्यम से, तो क्या होगा, उसमें मलमूत्र में कमी होना और वृद्ध में भी युवा हो जाता है। ये बहुत बड़ी बात है, ये रहस्य है, तो इसको भी आप कर सकते हैं मूल बंध का अभ्यास। अगला आता है उड्डियान बंध। उड्डियान बंध 48 श्लोक में फिर आता है, गिद्ध आदि बड़े पक्षी जैसे बिना थके ही आकाश में ऊंचे उड़ते हैं। गिद्ध पक्षी आपने देखा होगा आकाश में उड़ता है और बिना थके लंबे लंबे बिना पर हिलाए उसमें टहलते आप ऊपर गोल गोल घूमते नजर आते हैं आकाश में। हालांकि अब कम दिखते हैं पर कुछ स्थानों पर दिखते हैं, तो आप उन्हें देखिए। उसी प्रकार उड्डियान बंध, उड्डियान जो आप बंद लगाएंगे तो उससे ये लाभ मिलता है, वह अभ्यास किया जाता है। उड्डियान का अर्थ होता है उड़ना, उड़ने अर्थ में आता है, हल्कापन आता है, आप उस भांति उड़ने लगते हैं। उड़ने में सबसे बड़ा जो पक्षियों का राजा है, खग जो है, पक्षी जो है वह गिद्ध है, बाज हैं और गरुड़ पक्षी है, ये सब बहुत ऊपर उड़ने वाले हैं। तो उन्हीं के भांति हमारे प्राण ऊपर उड़ने वाला होता है। लाभ क्या, ये मृत्यु रूपी हाथी के लिए क्या लाभ बताया, ये मृत्यु रूपी हाथी के लिए शेर के समान है, थकान नहीं होती अपितु नई शक्ति आ जाती है। तो यहाँ जो उदाहरण दी है, तुलना जिससे की गई है, ये आप याद रखिए। हाथी के लिए शेर के समान है कौन, ये उड्डियान बंद, और थकान नहीं होती बल्कि नई शक्ति आ जाती है। अब आता है जालंधर बंद, तीसरा बंद। तीसरे बंद को पढ़िए। जालंधर बंद जो है, जो साधक शरीर से नीचे की ओर बहते हुए खेचरी मुद्रा के द्वारा क्षरित होने वाली आकाश जल को अपने मस्तक में रोकता है, उसकी उस क्रिया को जालंधर बंद कहा जाता है। हालांकि हम जालंधर बंद करना कठिन नहीं है, हम अपनी गर्दन को, ठुड्डी को कंठकूप के स्पर्श कराते हैं तो जालंधर बंद लग जाता है। पर यह बाह्य रूप से आपको स्थूलता से नजर आता है कि ये जालंधर बंद है। असल में अंदर से जो क्या प्रोसेस होता है वह ये है, आपका जो अंदर हार्ड प्लेट ऊपर तालू है उसके पीछे जब बात करते कंठ की तरफ जाते हैं, फूड पाइप की तरफ, तो एक बीच वो बीच एक छोटा सा छिद्र होता है। तो छिद्र के तरफ आपने जीभ को उल्टा मोड़ करके भी उसमें लगाना होता है। ये लगा करके आप खेचरी मुद्रा इसमें स्वतः लग जाती है। और ख मतलब होता है आकाश, ऊपर जो तालू को आकाश बोला है, आकाश से ऊपर से जो गिर रहा है उसमें आप उस मुद्रा स्थिरता में, प्रसन्नता की स्थिति में जब आप रहते हैं तो होगा क्या, वहां से क्षरित होने वाले आकाश जल को, क्यों ऊपर से कपाल ऊपर सर से जो अंदर गिर रहा है उस जल को अपने मस्तक में रोकता है, वो गिरने नहीं देता, और उस क्रिया को जालंधर बंध कहते हैं। तो इसमें नाड़ियों का जाल बना होता है, गर्दन कट जाए तो क्या होगा, कुछ भी नहीं रहेगा। तो पूरा सिस्टम जो हमारा सर को जोड़ने वाला जो तंत्र है जालंधर जालों का, वो बंद रोकता है इसे। फिर लाभ के लिए कहा, इस बंद से कष्टों और दुखों के समूह को नष्ट करती है। देखो सारे कष्टों को और दुखों के समूह को ही नष्ट कर देता है। और जालंधर बंद अपने आप में बहुत बड़ा प्रभावशाली है, लाभकारी है। अब दो जो mudraen इसमें भी बात कर रहे थे, खेचरी मुद्रा, उसको आप समझिए। खेचरी मुद्रा हमें सबको मालूम है, जो मैंने तरीका बताया वैसे ही होती है, पर इसका लाभ जान लीजिए। परीक्षाओं में पिछली बार आया है लाभ, इसका पूछा गया है। खेचरी मुद्रा के लाभ बताए गए हैं, कौन-कौन से रोगों का नाश करता है ये, निद्रा, भूख प्यास और मूर्छा आदि से छुटकारा, तो इन सब में ये प्रभावशाली है। ध्यान दीजिए, रोगों का नाश तो करता ही है, नींद के अंदर, भूख प्यास और मूर्छा आदि से छुटकारा मिलता है खेचरी मुद्रा से। और साथ में बस सुनिए, किसी रोग से कोई पीड़ा नहीं होती। यदि कोई रोग भी लगता है तो आपके अंदर सहन शक्ति इतनी आती है तो पीड़ा का अनुभव कम होता है। शरीर कष्ट मान करके वह अपने आप को उद्वेलित नहीं करता, अपने को उसमें परेशान नहीं रखता। कर्मों में वह लिप्त नहीं होता, कमल की भांति पानी में रह करके भी वह निर्लिप्त रहता है। शरीर की समस्त शिराओं का पोषण करती है, क्योंकि नाड़ियों का पूरा अंदर का गले से नीचे का पूरा, इसलिए कहा शरीर की समस्त शिराओं का पोषण करती है। शिराओं का मूल बिंदु कौन है? खेचरी मुद्रा। वहां से वह एक पावर हाउस एनर्जी वहां से आती है, तो वो उससे नियंत्रण में आती है। इसलिए पूरा का पूरा आपका हार्मोन्स जो है, थायराइड ग्लैंड जो है, हार्मोन्स तंत्र है, वह सारा इससे एक्टिव हो जाता है। तो महामुद्रा, महामुद्रा ये तीनों जब बंद लगा लेते हैं, जालंधर, मूल और ये उड्डियान, तीनों लगते हैं ना, तो एक महामुद्रा बनती है, जिसे हम महाबंध मुद्रा एक कहा गया है। महामुद्रा आप देखिए, और बीच में अभी फिर मैं आपको एक बार कहना चाहूँगा, वीडियो में देखते समय प्रश्न आ सकते हैं, कोई मन में विचार उठे, प्रश्न आए तो आप प्रश्न लिखा करें, पूछा करें। और नए हैं वो विद्यार्थी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे भी हमें ऐसी वीडियो मिलती रहे।
महामुद्रा पैंसठ अड़सठ श्लोकों के अनुसार नाड़ी समूह का शोधन किया जा सकता है। महामुद्रा से नाड़ी समूह का शोधन किया जा सकता है, जिससे सूर्य चंद्र को चलाया जा सकता है। सूर्य चंद्र मीन्स दायां बायां जो स्वर है इसको चलाया जा सकता है, जिससे रस का शोषण किया जा सकता है। रस का भी शोषण होता है, उस साधना को महामुद्रा कहते हैं। महामुद्राओं का आपको प्रक्रिया पता होगी, और नहीं तो फिर भी आप हठ योग के ग्रंथों के चित्र अब हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर पाँच में, तो उन सबको विस्तार से आपको समझने का अवसर भी मिलेगा। लाभ इसके क्या हैं? जो ये श्लोक बताए गए इन श्लोकों के अनुसार सभी प्रकार की व्याधियों को नष्ट कर देती है कौन सी महामुद्रा। पथ्य अपथ्य, जो खाने योग्य न खाने योग्य, जो सभी प्रकार के नीरस भोजन भी सरस हो जाते हैं। भोजन ज़्यादा कर लेने पर, जो विष खा लेने पर भी वह अमृत के समान बन जाता है। उसे मतलब ये कहें कि जो भी ऐसा कई बार भोजन हम खा लेते हैं यात्रा काल में कुछ भी, तो वो भी आपके लिए सुपाच्य हो जाता है, वो विष नहीं और उसका कोई भी गलत प्रभाव शरीर पर नहीं पड़ता। यानी आपका जो ये एक मेटाबॉलिज्म है, चयापचय जो क्रिया है शरीर का जो है, उस सबको डाइजेस्ट करने का एक बड़ी शक्ति आप में आ जाती है इस मुद्रा के अभ्यास से। और दूसरा, साधना के प्रभाव से क्या होता है जब आप साधना ही करते हैं ये, तो कहा क्षय, कोढ़, भगंदर, गुल्म, अजीर्ण आदि रोग नहीं होते और बड़ी सिद्धियां मिलती हैं। अब ये क्या है रोगों के नाम, इनके आप हिंदी में, इनके इंग्लिश में, इन सब के नाम आप समझ के रखिए। क्षय रोग कहते हैं यदि आपके कोई खांसी, कफ, जो अस्थमेटिक, जो टीबी जिसे हम होती थी पहले, श्वास से संबंधित रोग होता है ये फेफड़ों का, तो क्षय रोग हो गया। कोढ़, कोढ़ यानी आपका त्वचा से संबंधित रोग है, कोढ़ पहले हो जाता था, ये बुरी, ये रोग हैं, बुरे जानलेवा रोग कहे गए हैं। क्षय रोग के तो शरीर का क्षय कर देता है, शरीर को खत्म कर देता है, अंतिम में प्राण लेके ही मरता है। ऐसे ही कोढ़ का रोग, जो श्राप देते हैं तेरे क्षय हो जाए, तेरे कोढ़ हो जाए, शरीर में पस हो जाती है, स्किन के अंदर सारी, जैसे आज की डेट में के सोराइसिस हो रहा है, बहुत सारी ऐसी स्किन की प्रॉब्लम चल रही है, वो सब कोढ़ की दृष्टि में आएंगे। भगंदर जो है आपके, बवासीर जो है, खाना पीना ये बहुत बुरा, बैठना नहीं होता, भगंदर जो पाइल्स की प्रॉब्लम। गुल्म है आपके पेट में हवा के गोले गुबार बनते रहते हैं, तो वो सब अजीर्ण पचन जो है, खाना खाया पचता नहीं, तो ये साधना से के प्रभाव से होता है ये आप, और इन सब का क्या है, सब ठीक हो जाते हैं, आदि रोग नहीं होते। यानी ये सारे इतने असाध्य रोग जो हैं, जो भी बता रहा हूँ, ये सारे के सारे इस के प्रभाव से ठीक हो जाते हैं और बड़ी सिद्धियाँ मिलती हैं।
फिर आता है रज बिंदु अवधारणा। रज और बिंदु की अवधारणा क्या है, ये बिंदु आपके पाठ्यक्रम में है। रज बिंदु की अवधारणा जो है इसमें कहा गया है कि बिंदु के दो प्रकार हैं। एक होता है सफ़ेद, सफ़ेद में शुक्र है, सफ़ेद को शुक्र कहा, चंद्रमा का स्थान बताया गया, ब्रह्म रूपा और चंद्र रूप के नाम से इसे जाना गया। ये कहीं भी कैसा भी नाम आ जाए तो आप इसको समझना है। दूसरा है लाल, लाल मतलब महारज, रवि स्थान, एक हो गया चंद्र स्थान, वह सफ़ेद वर्ण है, शुक्र जिसे कहा। लाल जो है आपका पिंगला नाड़ी है जिसे सूर्य रूप कहा, शक्ति रूपा है ये। और ये बातें ध्यान रखना, इसलिए इनके रंगों के बारे में बात हो गई यहाँ पर। एक का सफ़ेद रंग हो गया, एक का लाल रंग हो गया। लाल जो है ये आपका महारज यानी शक्ति का रूपा है, स्त्री, यहाँ पर ध्यान रखना। रवि का स्थान, रवि जैसे लाल लाल वर्ण का होता है, सूर्य का रूप माना गया। तो ये सब बातें आप याद रखिए। प्राणायाम के अभ्यास से शक्ति चालनी मुद्रा के माध्यम से, जब आप प्राणायाम करेंगे तो शक्ति चालनी एक मुद्रा है, उसके माध्यम से रज बिंदु का संयोग होता है। रज यानी बताया महा जो है रज यानी शक्ति रूपा है, और बिंदु यानी आपका सफेद, तो रज बिंदु सफेद और रज और बिंदु दोनों का रज बिंदु का संयोग हो जाता है। जो साधक इस विषय को जानता है वह योग को जानता है। असल में ये रज बिंदु क्या है, ये प्राण अपान जो हैं और ये स्वर दोनों हैं, इनका संयोग होने से क्या होगा, सुषुम्ना नाड़ी जागृत होगी। प्राण अपान सब संयोग होंगे तो क्या होगा, अमृत तो प्राप्ति। ये इस रहस्य को जो जान जाता है वह मुक्त हो जाता है। और इनमें अलग अलग रहना वो बंधन है, एक में बह जाना वह बंधन है। ये बैलेंस होना वही योग सिखाता है हमें कि संतुलनात्मक जो जीवन शैली है वह योग सिखाता है। चार अवस्थाएँ और उनके अधिपति, चार प्रकार की अवस्थाएँ हैं, वह कौन सी वह जानिए। चार अवस्था और उनके अधिपति। बेहतर नंबर श्लोक के अनुसार आता है, गद्य के अनुसार जागृत अवस्था, स्वप्न अवस्था, सुषुप्ति अवस्था, तूरी अवस्था, ये चार प्रकार की अवस्थाएँ बताई गई हैं। तो ये आप ध्यान रखिए, ये भी योगचूड़ामणि उपनिषद् में बताई गई है। और इसके अतिरिक्त इनके क्रम से आप देखिए, पहला है जागृत अवस्था। पहला जागृत अवस्था है वह विश्व है, और जो आपका स्वप्न है वह तेजस का प्रतिनिधित्व करता है। सुषुप्ति जो है वह प्राज्ञा का, तूर्य जो है आत्मा का अधिपति होती है। इनका इनके साथ मेल करके आप याद कर लीजिए। जागृत विश्व, स्वपन तेजस है, सुषुप्ति प्राज्ञ है, तूर्य आत्मा है, ये इनके अधिपति होते हैं और इनको याद रखिए अच्छे से। और इसके अतिरिक्त पंच महाभूत और उनके देवता। पंच महाभूत जो हैं, पंच महाभूतों में और उनके देवता। बेहतर जो नंबर श्लोक है इसमें इसके गद्य के अनुसार आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, ये पांच महाभूत हम सब जानने लग गए हैं अब। और इन पांचों के क्रमशः देवताओं के नाम आप देखिए। पहला आकाश का कौन है? सदाशिव। याद रखिए, आकाश का कौन है? सदाशिव। वायु का ईश्वर है, अग्नि का रुद्र है, जल का विष्णु और पृथ्वी का ब्रह्मा। ब्रह्मा जी ने कहते हैं हम सृष्टि की, आप याद रखते हो ब्रह्मा ने क्या किया? सृष्टि, यानी पृथ्वी लोक ब्रह्मा के अवतार से। और जल में कौन वास करता है? विष्णु भगवान करते हैं, पानी में रहते हैं। और अग्नि का रूप कौन धारण करता है? रुद्र। रुद्र यानी विनाश करता है, सबको संहार करता कौन है? रुद्र। वह अग्नि का स्वरूप है। और इसलिए तो हमारा अंतिम जो संस्कार होता है वो रुद्र, रुद्र का कार्य। इसलिए शिवपुरी में कौन रहता है? रुद्र भगवान रहते हैं। फिर ईश्वर जो है वायु में, इसलिए कण कण में कहते हैं हवा में कौन वास करता है? ईश्वर वास करते हैं। और सदा शिव जो है वो आकाश में रहते हैं। तो ये सब बातें आप याद रखिए, इनके देवताओं के नाम भी। pranayam ki vidhi, प्राणायाम की जो विधि, अभी आसन आपने किया, आसन अभी इतना प्रकरण आसन के क्रम में चल रहा था सारा का सारा। अब आसन जब पूर्ण होता है फिर प्राणायाम दूसरा नंबर आया षडांग का। pranayam ki vidhi जो है बताई गई है, कहते हैं पहले दृढ़ता से पद्मासन लगाकर, आप पद्मासन लगा के बैठ जाओ, हाथों को संपुट करके यानी हाथों को एक दूसरे के ऊपर रखें, गोदी में रखना चाहिए। बाद में सिर को नीचा करके ठोड़ी को छाती पर लगाना चाहिए। फिर ब्रह्म में एकाग्रता करनी चाहिए और बार-बार श्वास को भीतर खींचते रहना और बाहर निकालना चाहिए। ये pranayam ki vidhi के लिए इतना ही कहा गया है। अब प्राणायाम के कितने प्रकार हैं, वो दो प्रकार का प्राणायाम बताया गया है योगचूड़ामणि उपनिषद् में। एक है नाड़ी शोधन, दूसरा है ओंकार का प्राणायाम। नाड़ी शोधन हम सबको मालूम है कैसे की जाती है, ये जैसे हम अनुलोम विलोम करते हैं उसी तरह। फिर भी आप देखिए यहाँ पर कैसा बताया है। यहाँ दो बातें प्रश्न बनते हैं, देखिए पहले सुनिए। सतानवे निन्यानवे जो श्लोक के अनुसार सर्वप्रथम ईड़ा से पूरक करेंगे, यानी लेफ्ट नोस्ट्रिल से आप इनहेल करते हैं, फिर पिंगला यानी राइट नोस्ट्रिल से रेचक यानी छोड़ते हैं, उसके बाद बदल कर पिंगला से वापस लेंगे, ईड़ा से छोड़ेंगे, जैसे अनुलोम विलोम में करते हैं एस ड्यूज। पर संख्या यहाँ ध्यान रखनी है, दो महीनों में नाड़ी शोधन हो जाता है। ये एक प्रश्न है यहाँ पर पूछा जाता है, योगचूड़ामणि उपनिषद् के अनुसार बताइए नाड़ी शोधन कितने समय में होता है, तो आपका उत्तर आना चाहिए दो महीने में नाड़ी शोधन हो जाता है।
और इनकी क्विज भी रहेगी, आपको ध्यान दीजिए, इन सबको आप सुनते जाइए, प्रश्नोत्तरी भी करवाई जाएगी। लाभ, लाभ के लिए कहा पापों का नाश, बहत्तर हजार नाड़ियों का शोधन होता है इनके माध्यम से, दिव्य नाद, वायु को इच्छा अनुसार धारण करने की क्षमता और जठराग्नि प्रदीप्त हो जाती है किसके माध्यम से? नाड़ी शोधन के अभ्यास से। यहाँ फिर दोबारा से आया बहत्तर हजार नाड़ियाँ जो हमने पहले पढ़ा, पर सबका शोधन होता है, दिव्य नाद मिलता है, वायु को इच्छा अनुसार अपनी क्षमता से धारण कर सकते हैं, तभी तो प्राणायाम की योग्यता आएगी। बिना नाड़ी शोधन के आप इच्छा से श्वास को रोक नहीं पाएंगे। जठराग्नि प्रदीप्त तो होना ही होता है, वो हो जाएगा। ओंकार प्राणायाम दूसरे नंबर का प्राणायाम जो बताया, ओंकार प्राणायाम में क्या है, एक सौ एक सौ तीन श्लोक के अनुसार देखिए क्या बताया कि ओंकार प्राणायाम में बारह मात्रा तक पूरक करें, यानी रेशो है, ये रेशो में ध्यान देना है। ओंकार जब प्राणायाम करेंगे तो उसमें बारह मात्राएं, बारह मात्रा जो है वह पूरक श्वास लेने में लगाएंगे और सोलह मात्रा कुंभक यानी श्वास रोकने में लगाएंगे। बारह अनुपात सोलह, उसके बाद लगाएं दस मात्रा तक रेचक करना बताया। सोलह अनुपात सोलह, सॉरी बारह अनुपात सोलह और सोलह अनुपात दस, ये एक रेशो है, इसको याद रखिए। फिर इसके भी बहुत सारे आपके हो सकते हैं, इनकी मात्राओं का, इनके अलग-अलग उत्तम मध्य अधम जो इनके प्रकार हैं, पर फिर भी ये जो गिनती जो बताई आप याद रखिए। ओंकार मात्रा जो आप करेंगे, इन मात्राओं के साथ भी आप ओम का जप करते हैं तो आपको लाभ क्या मिलेगा। फिर कहा देखिए ये तीन है, अधम कोटि, अधम कोटि यानी बारह मात्राओं तक, ये वाला अधम कोटि का है, इसका लक्षण है पसीना आना। अब जो जो मात्राएं बताई हैं इनका जो रेशो बताया गया, तो बारह जो सोलह और जो आगे दस जो है, तो ये रेशो आप डबल करते जाएंगे जितना भी है। फिर मध्यम कोटि में क्या है, बारह का डबल कर दिया चौबीस, तो आगे का भी रेशो बदलते जाना है, वहाँ सोलह का बत्तीस हो जाएगा, दस का बीस हो जाएगा। तो मध्यम कोटि का ये है चौबीस मात्राओं तक। लक्षण क्या है, शरीर में कंपन होना। पहला तो बताया पसीना आएगा, फिर का शरीर में कंपन होगा, और तीसरा है छत्तीस, बारह तिया छत्तीस, तो वहाँ पर सोलह तिया, वहाँ पर आएगा बत्तीस, सोलह तिया, फिर कितने हो गए, तो उसका आगे तीसरा नंबर करेंगे और दस का तीस हो जाएगा। तो उत्तम कोटि मात्रा के लक्षण शरीर में ऊपर उठना बताया गया है।
मिताहार के बारे में, मिताहार बयालीस चौवालीस श्लोक के अनुसार मिताहार के लिए कहा, योगी को तीखे खट्टे नमकीन पदार्थों का त्याग कर दूध का आहार लेना चाहिए। ये प्रश्न आपका परीक्षा में आया हुआ है यूजीसी yoga net की, तो इसको आप ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर तीखे खट्टे नमकीन ये तीन हैं, इन तीनों पदार्थों को त्याग करके दूध का आहार ग्रहण करना चाहिए। फिर और कहा, ब्रह्मचारी और मिताहारी यदि योगी योग में तत्पर रहे तो एक वर्ष में सिद्धि प्राप्त कर सकता है। ये संख्या ध्यान रखिए, एक वर्ष मात्र। यदि ब्रह्मचारी प्लस मिताहारी, ये दो शर्तें हैं, यदि वह योगी योग में तत्पर रहे तो एक वर्ष में सिद्धि प्राप्त कर सकता है। तो मिताहार क्या बताया, स्निग्ध एवं सुमधुर जो है पदार्थ ही खाने चाहिए, चिकनापन होना चाहिए और मधुर मीठापन होना चाहिए। कुक्षी का चतुर्थांश जो भोजन है, जो आपकी जो थाली का, उसका चतुर्थांश भाग खाली रखकर, कुक्षी भी आपके पेट को बोला जाता है, कुक्षी यानी आपके पेट का जो आपका जो प्याला है उसका चतुर्थांश भाग खाली रखकर ही भोजन करना चाहिए, यही मिताहार कहा गया है। तो मिताहार की परिभाषा। अब प्राणायाम के महत्व की बात करते हैं। हम प्राणायाम पढ़ रहे हैं तो प्राणायाम का महत्व क्या है, एक सौ आठ नौ में बताया गया है। तो इसमें कहा, संसार सागर से मुक्ति पाने के लिए, ये सारा संसार सागर से मुक्त कैसे हो, मुक्ति पाने के लिए प्राणायाम सेतु के समान है। सेतु कहते हैं पुल, ब्रिज जो कहते हैं, ये पुल के समान है, एक किनारे से दूसरे किनारे पहुंचाने का कार्य करता है कौन, प्राणायाम। और पाप रूपी ईंधन को जलाने के लिए भी अग्नि के समान है। हमारा कर्मों के जो संस्कार हैं पिछले कई जन्मों के, तो पाप रूपी संस्कारों को जलाने का भी कार्य कौन करता है, ये प्राणायाम। क्योंकि प्राण अग्नि का प्रतीक है, प्राण में क्या अग्नि है, तो आप प्राणायाम करते हैं तो आपकी अग्नि यानी नाड़ियों का शोधन होता है, नाड़ियों का मल हटेगा, विचार शुद्ध होगा, तो विचारों से आपके कर्म शुद्ध होते हैं, तो ये सारे के सारे संस्कार बनते हैं, बंधन मुक्त होता है व्यक्ति। तो योगासनों से शारीरिक रोगों का नाश और प्राणायाम से पापों का नाश होता है। अब दो हमने अंग पढ़ लिए प्राणायाम के, पहला आसन, आसनों से पहले का शारीरिक रोग नाश होते हैं, प्राणायाम से पापों का नाश होता है। इसलिए हम जब आप देखा हो साधु संत जब पूजा पाठ करते हैं, संध्या वंदन करते हैं, तो उससे पहले प्राणायाम करते हैं। वो चाहते हैं कि एकाग्रता बने, स्वर चालू हो जाए हमारे दोनों। तो ये सब बातें ध्यान रखिए। प्राणायाम यदि आप गलत भी करते हैं तो योगचूड़ामणि उपनिषद में कहा है कि यदि गलत करोगे तो आपका गलत प्रभाव पड़ेगा। 116-17 नंबर श्लोक देखिए, तो उसमें आपको इसकी संस्कृत अनुवाद देखिए और संस्कृत का जो श्लोक संरचना वो देखिए।
प्राणायाम के गलत ढंग से करने से शरीर रोगों का उद्गम स्थल बन जाता है, यानी शरीर से रोग ऐसा निकलते हैं जैसे वह रोगों की फैक्ट्री बन गया है, उद्गम स्थल। रोग वहाँ से खूब निकलते हैं, जैसे फैक्ट्रियों से कुछ भी कोई सामान निकलता है ना, वैसे रोगों का फैक्ट्री बन जाता है। वायु के विकृत होने से खांसी बनती है पहले, श्वास की दिक्कत, हिचकी आएगी बार बार, सिर, कान, आंख आदि की पीड़ा होती है और तरह तरह के रोग पैदा होते हैं। ये प्रश्न भी ugc yoga net में आया हुआ है, पूछे गए हैं ये सब रोग, ये लक्षण गलत प्राणायाम के प्रभाव से कौन-कौन से रोग होते हैं, तो ये सब ध्यान रखिएगा। हो सकता है अब की बार श्लोक संख्या भी पूछी भी जाए, तो ये भी ध्यान रखिए। प्रत्याहार, प्रत्याहार का महत्व है मनोरोग का नाश करना। मैं अब इसमें प्रत्याहार सब जानते हैं, अपनी इंद्रियों का अंतर्मुखी करना प्रत्याहार होता है। तो इसका कार्य ये क्या है मुख्य रूप से मनोरोग, मन के विक्षिप्त होने से, बहिर्मुखी होने से ज़्यादा तनाव के जो रोग आते हैं वह इससे ठीक होते हैं। फिर आता है धारणा का महत्व। धारणा का महत्व यानी मन को धैर्यवान बनाना। मन जब धारणा करते हैं, देश बंध चित्त से धारणा जो हम योग दर्शन में पढ़ते हैं कि जब आप मन को एक जगह धारण करने लग जाते हैं, योग्यता जब आती है प्राणायाम के और के माध्यम से, तो मन का धैर्यवान होना। फिर समाधि का महत्व का कहा, समाधि से जीव के शुभ और अशुभ कर्मों का नाश हो जाता है तथा मुक्ति प्राप्त होती है, ये इसमें कहा गया। समाधि का सम अवस्था जब आती है, न आदिज न व्याधिज न ये सब हट जाता है, तब जीव क्या है, शुभ अशुभ कर्मों से का नाश हो जाता है, कहीं कोई आकर्षण विकर्षण नहीं होता। हमारे सत्व रज तम ये तीनों गुणों से व्यक्ति वो ऊपर उठ जाता है, तब मुक्ति का मार्ग प्रशस्त होता है। यही यहाँ पर बताया गया है। प्रत्याहार सिद्धि जब आपकी होती है ये, तो क्या होता है, बारह बार प्राणायाम करने से प्रत्याहार सिद्धि। पूछा प्रत्याहार सिद्धि कब होती, हम कब माने कि प्रत्याहार हमारा सिद्ध हो गया, ये पहचान क्या है इसकी? तब इसमें कहा बारह बार प्राणायाम करने से प्रत्याहार सिद्ध होता है। यदि आप बारह बार प्राणायाम कर लेते हैं तो उससे प्रत्याहार सिद्ध होता है। और प्रत्याहार सिद्धि जो है हुआ, फिर धारणा सिद्धि क्या है, तो बारह बार प्रत्याहार करने से धारणा की सिद्धि होती है। ये भी ध्यान रखना, बारह संख्या ध्यान रखिए। फिर आता है समाधि, ध्यान, धारणा के बाद ध्यान आया। ध्यान की सिद्धि के लिए कहा बारह बार धारणा करने से ध्यान की सिद्धि होती है। और अंतिम आता है इसमें समाधि। समाधि के लिए कहा बारह बार ध्यान करने से समाधि की सिद्धि होती है। तो ये पूरा का पूरा जो अभी हमने पढ़ा, ये षडांग जो योग जो इसमें बताया गया योग के छह अंगों का वर्णन और प्रत्येक के फल और उनके क्रम हमने अभी योग chudamani उपनिषद जो पढ़ा इसके माध्यम से ये पूरा पाठ्यक्रम कवर किया है। और वीडियो देखने के बाद कोई भी बात शंका लगे तो पूछना और वीडियो कैसी लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।